अज हम करेंगे 9th क्लास में grammar portion अलंकार तो सबसे पहला question है अलंकार किसे कहते हैं? शब्द और अर्थ में चमतकार उत्पन कर कविता की शोभा बढ़ाने वाले तत्व को अलंकार कहते हैं अलंकार के दो भीद हैं शब्द अलंकार और अर्था अलंकार तो मैं पहले सब शब्द अलंकार करेंगे जहां शब्दों के कारण किसी रचना में चमतकार उत्पन हो वहां शब्द अलंकार होता है शब्द अलंकार के तीन भीद हैं अनुपरास, यमक और शलेश सबसे पहला है अनुपरास जहां व्यंजनों की बार-बार आवरिती के करण चमतकार उत्पन होता है वहां अनुपरास अलंकार होता है व्यंजन जहां किसी व्यंजन बार-बार आते हैं आवरिती होती है अब बार-बार आना किसी चीज का जहां व्यंजनों की बार-बार आवरिती के करण चमतकार उत्पन हो वहां अनुपरास अलंकार होता है जैसे चारू चंदर की चंचन किरने चारू में चे चंदर में चे चंचल में चे बार बार आया तो यहां कौन सा लंकार होगा अनुप्रास लंकार खेल रही है जल्थल में पुरवा के है चारू चंद्र की चंचल किरने खेल रही है जल्थन में तो यहां कौन सी व्यंजन आया बार-बार चे तो यहां कौन सा लंकार होगा अनुप्रास समझ में आया जहां व्यंजनों की बार-बार आवरिती के करण बार-बार आने के करण चमतकर अत्पन होता है व हुच्छाए देते आया बार-बार ऐसे मधूर मधूर मुसकान मनुहर मैं की आवरती है मुदित महिपती मंदिर आए सेवक सचिव समंत बुलाए मैं और से की आवरती है तो कौन सा लंकार हो गए यहाँ पर अनुप्राइस अलंकार ठीक है नेक्स्ट है दूसरा यमक जहां ए एक से अधिक बार प्रयोग हो परंतु प्रते एक बार उसकार्थ भिन हो अलग हो जहां एक शब्द या शब्द समुका एक से अधिक बार प्रयोग होता है और प्रते एक बार उसकार्थ भिन हो अलग हो वहां यमक लंकार होता है जैसे कनक कनकते सोगुनी मादकता अधिका इहें खाए बोराय नर वहे पाए बोराय कनक कनक एक पनक का रते सोना एक पनक का रत है धतुरा तो सौने में धतूरे से सो गुणी अधिक माधकता अधिकाय है जा धत दिक में जजाता है होती है यह को खाने से वक्ति पागल हो जाता है कि सि button रहा है यह का बॉराय और उसको पाने माथ्र से कि साने चांधी को जब रहें पती के पास धंद दोलाता आती है मैं नशी करने लगा तो धन्वान हो गया को खाने से एक को तो खाने से वक्ति पागल हो जाता है धतुरे को धतुरा नशीली पदार्थ है और दूसरे को किवल पाने मात्र से ये वक्ति नशी का अनुभव करने लगता है सौने में धतुरे से सोगुनाधित नशा होता है उसको खाने से वक्ति पागल हो जाता है अर्थात नश कर तो पर वारो उर्वसी सुन रादी के सुजान तू मोहन के उर्वसी हवे उर्वसी समान अब यहां पर तीन उर्वसी आए हैं तो पर वारो उर्वसी कि मैं श्रीकृषिन जी कहते हैं कि तो उपर वारो उर्वसी रादी का रादी रादा से कहते हैं कि मैं तुम्हारे उपर स्वर्प की अपसरा है उर्वसी तो उसको नियोच्छावर करता हूं सुनो रादी के सुजान तु मोहन के उर्वसी तु मोहन के हृदे में उर्वसी में इस हिरदे में बसी हुई हो हवे उर्वसी समान इसके समान हो गले में पहने जाने वाले आभुशित के समान हो तीसरे उर्वसी का जो अर्थ है गले में पहने जाने वाला आभुशन है तो तीनों कार्थ लग लग हुआ, एक उर्वशी कार्थ है स्वर की अपसरा, दूसरे उर्वशी कार्थ है क्रिशन के मोहन के हर्दे में बसी हुई, और तीसरे उर्वशी कार्थ है गले में पहने जाने वाला अभूशन, तो तीनों कार्थ लग है तो यहां कौन सा लंकार हो यमक, उचे घोर मंदर के अंदर रहनवारी, उचे घोर मंदर के अंदर रहती है, पहले जो मंदर है उसका अर्थ है, परवत और दूसरे कार्थ है, महिल, तो तो यहाँ पर कौन सा अलंकार होगा, यमक अलंकार, जगती, जगती की मूफ प्यास दोजगती हैं तो यहां कौई से लंकार होगा है यमा नेच्स्ट है स्लेश नेच्स्ट शब्दग का मूल अरथ है चिपकना किसी चप चिपक जाना जहां एक शब्द की साथ एक स्यधिक्र्थ हो एक स्दिक अरथ्थ निगलते हों वहां श्रेश लंकार होता है समयाया कि जहां शब देखो लेकिन उसके अर्थ अनेक हो तो वहां कौन सा लंकार होगा? श्रेश लंकार जैसे जो रहीम गती धीप की खुल कपूत गती सोए बारे उजियारों करे बढ़े अंधिरों होए जो रहीम गती धीप की रहीम जी कहते है कि जो गती जो अवस्थाख धीपक की होती है वैसी अवस्थाख इसके होती है कुल कपूत गती सोए कुल कपूत के कपूत की होती है बारे उजियारों करे बढ़े होने पर वेक्या करता है बारे उजियारों करें बारे मिस जलने पर उजियारों करें प्रकाश करता है बढ़े अंधेरों हुए और बढ़ने पर मिस बुझने पर जो दीपक है जब जलता है तो चारा तरफ उजाला हो जाता है और जब बढ़ जाता है तो अधेरों हो जाता है ऐसे ही यदि जो कुल का जो पुत्र है अधीवे कोई अच्छा कारे करता है तो उनका राम नाम रोशन होता है और वही अगर वह कोई कुकर्म करता है बुरे काम करता है तो जो समाज में परिवार का नाम डूब जाता है तो यहां बारे और बढ़ी में श्लेश लंकार क्योंकि बारे कार्थ बच्पन में और जलाने पर बढ़े कार्थ है उम्र बढ़ने पर बढ़ा होने पर और बुझने बुझाने पर ठीक है तो दोनों के अर्थों लगे हैं तो यहां पर कौन सा लंकार होगा चलेश दुसरा उधारन देखो रहिमन पानी राकिये बिन पानी सबसून पानी गए न उबरे मोती मानुस चून रहिम जी कहते हैं रहिमन पानी राकिये रहिम जी कहते हैं कि मनुश्य को अपनी मान मरियादा अपनी इज़त बनाए रखने चाहिए बिन पानी सब सून, बिना पानी के सब कुछ सूना है, सब कुछ व्यर्थ है पानी गए न उबरे, पानी के चले जाने पर मोती मानस चून, मोती मनुश्य और चूने के कोई महत्वर नहीं रह जाता यहने का तात्प्रय क्या है रहिम जी कहती कि मनुश्यों को अपनी मान मर्यादा अपने इज़त बनाई रखनी अपनी रख्षा करने चाहिए बिना पानी के सब को सुना है वियर्थ है पानी के चले जाने पर मोती का मनुश्यों कर चुने का कोई महत्व नहीं है यहाँ पानी में चमक है तभी को उसका उप्योग करते हैं नहीं तो उसका कोई महत्व नहीं रह जाता है दूसरा है मनुष्य के पक्ष्मे पानी का अर्थ है इज्जत चूने के पक्षमे पानी कार्थ पानी पानी के बिना चूने की सफेदी नहीं वरती है तो यहाँ पानी शब्द के एक सधी कर्थ ले गए हैं तो यहाँ पर श्लेश अलंकार है तो यहाँ कौन सालंकार होगा श्लेश ठीक है नेक्स देवो विपुल धन अनेको रतनस हो साथ लाए प्रियतना प्रियतमा बतला दो लाल मेरा कहां है अब यहाँ पर लाल शब्द के दो अर्थ है एक लाल मिस बेटा और दूसरे लाल कार्थ है मनी हिरा मोती यह पतले लाल तो यहाँ कौन सा लंकार होगा शलेश लंकार ठीक है यह थे शब्दा लंकार अब है अर्था लंकार जहां शब्दों के अर्थ के कारण कावे में संद्रे और चमत का उत्पन हो वहां अर्था लंकार होता है तो सबसे पहला है उपमा लंकार जहां रूप, रंग या गुन के कारण उपमे की उपमान से तुलना की जाए वहां उपमा लंकार होता है जहां जैसा, जैसी, सम, समान, सरिस सा, सी, से ये शब्द आते हैं वहां कौन सा लंकार होता है उपमालंकार सा, सी, से, समान, सरिस ये शब्द आते हैं वहां कौन सा लंकार होता है उपमालंकार जैसे हरीपद कोमल कमल से हरीपद भगवान के चरन जो है कैसे हैं कोमल कमल से इसके समान कोमल है कमल के समान तो प्रभू के चरनों की परमात्मा के अबनों की तुल्ला है कि से की गई है कमल सी पीपर पात सरिस मन डोला पीपल का पत्ता पीपर पात पीपल के पत्ते के समान सरिसमें समान मन डोला मन विचलित हो गया कि जब हवा चलती है तो पीपल का पत्ता बहुत ही पतला होता है बहुत ही जल्दी है लगता है तो उसी तर पानी उम्रित के समान है अम्रित के समान बताया है अम्रित से क्यीं तो कौन से लंकार होगा उप्मा लंकार यह देखिए अर्विंद से शिशु वरिंद कैसे सो रहे अरविंद से से शब्द आ गया देखे अरविंद से अरविंद मिस कमल शिशु वरिंद कैसे सो रहे शिशु वरिंद मिस शिश्वों का समूझ जो सो रहा है तो शिश्वों की तुलना अरविंद से की गई अरविंद मिस कमल, कभीर माया मोहिनी जैसे मीठी खांड, कभीर जी ने माया को किसके समान बताया है, माया जो है मोहनी है मोह लेती है, मीठी खांड के समान, मीठी खांड से माया की तुलना की गए है, हो कृद उसने शक्ती छोड़ी एक निस्थुर नागसी, सा, सी, से, हो किनके समान निष्ठु थे तो कौन सा लंकार है यहां पर से पजया तो कोन्से लंकार हो गई है यह अगयात यह बैकस्ध में करण आप यह मैं कौन सरven और आपको खुशुत सुष दो थो यह अपको कापी फोफल के यां mess की करना हिजashed कर दो, और हो और हो